Hello friends, this is Jyoti Verma. तो आज मैं अपना चैनल दोबारा से स्टार्ट करने जा रही हूँ और नई नई वीडियोस अपलोड होंगी, जैसा कि B.ed के रिगार्डिंग हम काफ़ी सारी वीडियोस पहले से अपलोड करते आ रहे हैं। तो ये मेरी आज की नेक्स्ट वीडियो है जिसके अंदर हम जानेंगे कि B.ed हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है और ये कोर्स हम किस बेसिस पर या किस लिए कर रहे हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जैसा कि हमारे माइंड में आता है कि why B.Ed is important. So a degree is B.Ed equips you with the necessary skills and qualification to become a professional teaching expert. It means कि B.Ed का कोर्स जो है वो हम किस लिए करते हैं, जब हमें एक एजुकेशनल एक्सपर्ट बनना होता है। It means uh, उस टाइम पर हम एक एक्सपर्ट किसी भी सब्जेक्ट में हो जाते हैं जब हम B.Ed स्टार्ट करते हैं और एंड तक जाते जाते जब हम उसकी काफ़ी अच्छी एक स्किल्स ले लेते हैं तो हम उस सब्जेक्ट के एक तरीके से मास्टर या फिर हम ट्रेंड टीचर कहलाते हैं। उसके बाद हमारे माइंड में नेक्स्ट आता है कि what is the benefits of B.Ed course. तो बेनिफिट्स ये हैं कि करियर की अपॉर्चुनिटीज़ हमारे पास बहुत सारी होती हैं। करियर की अपॉर्चुनिटीज़ कैसे होती हैं, जैसे कि B.Ed course जो होता है या B.Ed की जो डिग्री होती है वो काफ़ी डाइवर्स होती है। डाइवर्स मीन्स कि उसमें बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स होते हैं जिनमें हम वर्क कर सकते हैं, जैसे कि प्राइमरी टीचर के लेवल पर कर सकते हैं, सेकेंडरी टीचर के लेवल पर कर सकते हैं, हायर सेकेंडरी टीचर के लेवल पर कर सकते हैं और बहुत सारे ऐसे एजुकेशनल डिपार्टमेंट्स होते हैं जिसके लिए वैकेंसीज़ आती रहती हैं। जैसे कि एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन का एक डिपार्टमेंट हो गया, करिकुलम डेवलपमेंट का डिपार्टमेंट हो गया और एजुकेशनल कंसल्टिंग का डिपार्टमेंट हो गया। It means कि हमारे पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हो जाती हैं अगर हम B.Ed course में एडमिशन लेते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे what is the aim of B.Ed, यानी कि जब हम B.Ed करने जा रहे हैं तो हमारा क्या एक टारगेट, क्या एक एम या आ, क्या होना चाहिए, मतलब एक गोल हमारा क्या होना चाहिए। तो हम अगर B.Ed करने जा रहे हैं तो हमारा टारगेट ये रहेगा, हमारा एम ये रहेगा कि हम एक स्टूडेंट को उसके जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, एकेडमिक है या सोशल, मेंटल, फिजिकल, मोरल या फिर कल्चरल फ्रंट फ्रंट्स हैं, इन सारे लेवल्स को देखकर हमें उसके साथ वर्क करना है। जो भी स्टूडेंट है उसको ट्रेन करना है, उसको अचीव करवाने के लिए। It means कि वो सारे गोल्स को अचीव कर पाए। एक तरीके से पहले क्या होता था कि टीचर सेंटर्ड एजुकेशन होती थी, बट अब स्टूडेंट सेंटर एजुकेशन है। It means कि जैसा स्टूडेंट चाहता है उस अकॉर्डिंग आप क्या करेंगे, टीचिंग करेंगे। तो इसीलिए एक स्टूडेंट को सारे ही गोल्स अचीव कराने के लिए और उन गोल्स में एक एक्सेलेंस दिलाने के लिए आपको वर्क करना होगा। एकेडमिक्स हो यानी कि जितने भी उसके एग्ज़ाम्स हो रहे हैं या जो भी क्लास का एक टाइम पीरियड है, उसके अकॉर्डिंग जो भी करिकुलम है। उसके बाद आप सोशल तरीके से बच्चे को कैसे प्रिपेयर कर रहे हैं, मेंटली बच्चा कैसे प्रिपेयर हो रहा है आगे अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए या अपने करियर में आगे बढ़ने के लिए, और फिज़िकली, मोरली और कल्चरली जो ये सारे इनके बेसिक्स होते हैं वो सारी चीज़ें कैसे आप बच्चे को रेडी करवाएंगे। It means teacher का एक बहुत बड़ा रोल होता है एज अ फैसिलिटेटर या फिर एज अ टीचर। उसके बाद हमारे पास मेन पर्पस जो है वो क्या होना चाहिए B.ed course को ज्वाइन करने का, कि हम एक तरीके से क्या अचीव कर पाएँ, एक्सीलेंस अचीव कर पाएँ अपने एक पेडागॉजिकल प्रैक्टिस में। पेडागॉजिकल प्रैक्टिस का मतलब होता है कि जो भी आप टीच कर रहे हैं, आप पेडागॉजिक का जो एक एग्जैक्ट मीनिंग होता है हिंदी में उसे कहते हैं शिक्षण। It means जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ा रहे हैं उसमें आप एक्सपर्ट हैं, आपकी प्रैक्टिसेस हो रखी हैं उसके अंदर, आप इतने अनेबल हैं या इतने इतना आप अपने सब्जेक्ट को वैल्यू दे रहे हैं या इतने एक्सपर्ट हैं कि आप उस सब्जेक्ट में प्रॉपर तरीके से ट्रेंड हैं। और इसी चीज़ की आपको इस कोर्स में ट्रेनिंग मिलती है कि आप बहुत ज़्यादा ही इफ़ेक्टिव तरीके से अपनी टीचिंग को कर पाएँ। तो एक स्कूल टीचर का ये गोल होता है, पर्पस होता है कि आप अगर इस कोर्स को ज्वाइन कर रहे हैं तो आपको किस तरीके से स्कूल्स में टीच करना है और बच्चे अपने फ्यूचर में आपको कितना एक रिमाइंड कर पाएँ कि टीचर्स हमें कितना ज़्यादा फोकस्ड होकर और किस एक एक्सीलेंस के साथ या अपनी एक एक्सपर्ट जो उनमें होती है कि अपने सब्जेक्ट के लिए एक्सपर्ट्स हैं या उनके जो लाइफ के गोल्स होते हैं या उनके जो भी पर्पसेस होते हैं उन सबको क्लियर करा के टीचर टीच करता है। So thank you so much friends for watching this video. Please like, share and subscribe my video.